कि महंगाई को कैसा कम करें, इसके लिए कैसा लड़ें, अनेम्प्लॉमेंट के लिए कैसा हम लड़ें, और इतने प्राइसेस जो बढ़ रहे हैं पेट्रोल और डिजल के और खास करके हैं, मोदी जी हमेशा सो रुपे बढ़ाते हैं, दो रुपे कम करते हैं, अब पेट्रोल की, लपी जी की जो दाम थी, वो more or less डबल हो गई, लेकिन उनोंने उस में से सिर्फ दो सो रुपे कम किया, यहने सात सो बाकी रहा यहने पहला जो पच्वन रुपे में एक सिलेंडर मिलता था, उसको उन्होंने अभी भी 70 रुपए में ही रखा, याने कोई कम नहीं हुआ, पहले जो था उससे ज़्यादा बढ़ाये थे, उसको थोड़ा कम करें, लेकिन इससे लाखों रुपए उन्होंने कमाया, यह तो गरीबों से चोरी कर दिये, और गरीबों के जो काटे, और लोकों को दिखाने के लिए 100-200 रुपए कम करना, और कहना कि मैं गरीबों के लिए काम करना हूँ, मोदी साहब गरीबों के लिए कभी भी काम नहीं करेंगे, यह यखीन मैं दिलाता हूँ, क्योंकि उनकी हमेशा यही रण निती रही है, कि गरीबों के खिलाब काम करते है बड़े बड़े उद्योगी पती के साथ वो मिल जुल के चलते हैं और यहां पर तो कली एक रिपोर्ट आपके सामने राहुल गांदी जी ने रखा था अडानी की संपत्ती बढ़ गई कैसी बढ़ाये कोन और कैसा आज कम से कम पचातर हजार करोड रुबए गरीबों के जो पैसे थे उनके जेब में कैसा गया यह सारी चीजी उन्होंने बताया तो यह जो है इसके खिलाप लड़ने के लिए जो बड़े बड़े शर्मायदार है और उनको जो पैसा जा रहा है हमारा गरीब का तो उसको रोकने के लिए इंडिया जीतना जरूरी है और इंडिया जीतने के लिए ही इस मंज पे सभी लोग बैटे हैं तो इसलिए हम एक जो तै किये हैं जो रेजलूशन भी आप देखे हैं और उसी डंग से उस रेजलूशन भी काम करेंगे हर जगे मीटिंग करेंगे हर स्टेट कैपिटल में हम जाएंगे और जो ये मुद्दे हैं इंफलेशन का हो अनेंपलामेंट का हो हर चीज की जो बड़त हो रही उसका हो और अठोनुमस बॉडिज को सत्यानास कर रहे हैं और चाया इडी सीबियाए विजिलन्स हर रेक अठोनुमस बॉडी का मिस्यूज कर रहे हैं ऐसा कभी नहीं हुआ मैं भी मोर और लेस शरत पवार जीज साहब के बाद मेरा नंबर लगता है मैं भी 55 साल से पॉलिटिक्स में हूँ और 52 साल से एमले एमपी राजसभा का मिंबर हूँ मैं ऐसा नहीं देखा कोई ऐसा चीप मिनिस्टर किया नहीं है लेकिन आज मोदी सडनली अवर एक बात की कि बिजनेस अडवाईजरी कमीटी को नहीं पूछे अपोजिशन लीडर को भी नहीं बुलाये किसी को बुलाये बगर वो पार्लमेंट का डेट देकर स्पेशल सेशन बना बुला रहे हैं अरे स्पेशल सेशन मनिपूर जल रहा था तो आपने नहीं बुलाया कोवीड के वक्त नहीं बुलाया जब आप चाइना अपनी जमीन हड़प कर ले रही है कब्जा कर लिए उसके लिए नहीं बुलाया लोग तंग और तबा इसमें डी नोट बंदी के वक्त परेशान थे माइगरेंट वर्कर परेशान उस वक्त नहीं बुलाया जब जब मुलुक अपने मुश्किल में रह था उस वक्त उन्होंने कभी नहीं बुलाया अब क्यों बुलाये मुझे मालूम नहीं आज का अजंडा क्या है उनका मालूम नहीं तो ये देश चलाने की वीद नहीं है उन्हों आइस्ता आइस्ता डिक्टेट रसीब के तरफ जा रहे हैं और यह जान में रखना चाहिए कि कभी मेडिया उनके साथ है वो एक उनके दमाग में है प्रेस मेडिया हो टीवी हो यह सारी चीजे मेरे पास है यह उनका कहना है और हमको कभी-कभी ऐसा दिखता भी है आप घुसे में आके हमारे खिलाफ मत लिखो तो जो कुछ है वस्तुष्टिति आपको भी मुझ को ताला लगाया हाथ बन दिये आपके भी लिखने के यह सारी चीजे कर रहे हैं और आइस्ता आइस्ता डिक्टेटर के तरफ वो जा रहे हैं तो हम इसके खिलाफ लड़ने क दूपने के लिए उनके जो कुछ भी एक यह करप्शन बड़े करप्शन उनके जो इंस्तिटुशनल करप्शन होते हैं ऐसा चोटा मोटा करप्शन वो नहीं करते हैं लोगों को नहीं दिखना वो पूरा लेकिन सीएजी रिपोर्ट में दिखाया है कितने करोड घपले हो है तो उनका corruption invisible है और वो हमेशा अपनी बात ये कहते हैं कि मैं किसी को न खाऊंगा ना किसी को खाने दूंगा लेकिन खाने तो सब कुदे रहे हैं अपने को जो चाहते हैं उनको तो दे रहे हैं लेकिन लोकों को भूके मार रहे हैं, लोगों को कुछ नहीं दे रहे, तो इसके लिए हम आवाज उठाएं और उसके तह़े हम काम करना हैं, आगे भी हमारी कहा मीटिंग हो गी, हम तई करने वाले हैं, जल्द से जल्द ओभी मीटिंग हो गी, और बाकी के जो विशे हम आपके सामने रखे हैं मुद्धे, उनके उपर हम लड़ते रहेंगे, वो डराने की कोशिस करते हैं, हम डरेंगे नहीं, यह हमारा वाहिदा है, और हम हमेशा लड़ते रहेंगे और जीतते रहेंगे, और आज मुंबई में जो हमारे महरास्ट विकास अगाडी, जो यह स्टेप लेकर हमको बुलाए हैं, उद्धो जी लीड लिये हैं, और बाकी कॉंग्रेस पार्टी और NCP सभी ने मिलके यह जो एक यहाँ पर कारेकरम रखा और बहुत एसेस भी हुआ, इसलिए मैं उन महरास्ट विकास अगाडी के सभी नेताओं को धन्यवाद देता हूँ, और आप सभी को भी मैं दन्यवाद देता हूँ, क्योंकि आगे की और भी मीटिंग्स हैं, ओर डेट, टाइम सभी बताएंगे, और कहां कहां मीटिंग हमारी होगी, बहुत से पांच-छे जगे पबलिक मीटिंग होगी, ओ भी हम आपको बताएंगे, और काम करते रहेंगे, और मजबूत के कोशिस, मोदी जी कितना भी कोशिस करे, हम वो डरने वाले नहीं है, इसलिए मैं इतना ये कहूंगा कि उन्हों तो हमेशा मोदी जी जूट बोलते ही रहते हैं, लेकिन लोक उनको सच समझते हैं, लेकिन अभी भी महराटी में ये कहवत है, खोटा बोला, पर रेटून बोल तो ऐसा उनका है, इसलिए सब जूट बोलते जाते हैं, लोकों में वर्म डालते हैं, तो वो सब को हमको एक्स्पोज करना है, हम करते रहेंगे, धन्यवादु